नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं बैंक निफ्टी की किस प्रकार से आपको कल 26 जनवरी और किस प्रकार से इसको ट्रेड करना चाहिए। तो इस वीडियो को ज़रूर एंड तक देखते रहिए। तो जैसा कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे, हमने जो चार्ट लगाया हुआ है यह बैंक निफ्टी का चार्ट है। और बैंक निफ्टी के चार्ट को अगर देखें तो आज लगभग यह सबसे पहले इस लेवल के आसपास ओपन हुआ था हमारा बैंक निफ्टी, और इसने एक ऊपर की तरफ अच्छा मूव लिया था। सबसे पहले 500 पॉइंट गैप डाउन ओपन हुआ था और गैप डाउन ओपन होने के साथ साथ इसने लगभग पौन घंटे तक ऊपर की तरफ एक हाई लगाया था इसने, जो कि लगाया था 45,500 के आसपास इसने हाई लगाया था। और उसके बाद इसने ऊपर ही सस्टेन किया, कम से कम आध घंटे से ज़्यादा इसने सस्टेन किया। और जब इसने जो रेंज बनाई थी, कुछ इस प्रकार से इसने रेंज बनाई थी, जब इसका ब्रेक डाउन करना स्टार्ट किया इसने, इधर पे इसने लो लगाना स्टार्ट किया, तब एक अच्छा मोमेंटम हमें नीचे की तरफ देखने को मिला। और जिस जो इसने लो लगाया था, वापस से लो स्विंग बनाया था, उसको अगर हम देखें तो 44,600 का लेवल एक इंपॉर्टेंट लेवल रहा हमारे लिए। और इस लो लगाने के बाद इसने वापस से एक एंगल्फिंग कैंडल का पैटर्न बनाया और ऊपर की तरफ निकलने की कोशिश की और वापस से एक लो लगाया। लेकिन अगर प्राइस एक्शन को फॉलो करें हम तो प्राइस एक्शन कुछ इस प्रकार से इस, इसने बनाया था। कुछ इसने एक लो लगाया और ऊपर हाई बनाया, इसने वापस से लो लगाया, लेकिन पिछले लो को ब्रेक नहीं किया और इस हाई को क्रॉस करते हुए डब्लू पैटर्न बनाते हुए ऊपर की तरफ निकल गया था। और इसने जो जाके क्लोज़ किया है वो 45,074 के लेवल पर क्लोज़ किया है। तो कल हमारे लिए यही इंपॉर्टेंट लेवल है, जिस लेवल पे आज इसने क्लोज़ किया है। अगर इसी लेवल के आसपास फ्लैट ओपन होता है और कंटिन्यू इसी लेवल पे सस्टेन करता है और इस लेवल को ब्रेक करके वापस से ऊपर की तरफ सस्टेन करना स्टार्ट करता है, तो हमें एक सबसे पहला टारगेट जो देखने को मिलेगा वो मिलेगा 45,400 के आसपास। और जब इस लेवल को ब्रेक करके, इस हाई स्विंग को ब्रेक करके ऊपर निकलता है तो 45,600 तक का हमें टारगेट देखने को मिल सकता है इसमें। और अगर नीचे की तरफ हम देखें तो हमारे लिए यह लेवल इम्पोर्टेंट है। अगर कर इसी लेवल के आसपास ओपन होता है और इस लेवल को ब्रेक करके नीचे की तरफ निकलना स्टार्ट करता है तो हमें एक अच्छा मोमेंटम नीचे की डायरेक्शन में भी देखने को मिल सकता है। तो प्राइस एक्शन को फॉलो करते हुए इसको ट्रेड कर सकते हैं आप बैंक निफ्टी को और निफ्टी फिफ्टी को कुछ इस प्रकार से ट्रेड कर सकते हैं। अब हम चार्ट देखते हैं निफ्टी फिफ्टी का और देखते हैं किस प्रकार से आपको इसको ट्रेड करना चाहिए। अगर आप निफ्टी फिफ्टी को देखोगे आज, तो निफ्टी फिफ्टी जिस लेवल पे आज ओपन हुआ था उसको अगर हम देखें तो इसने नीचे की तरफ ओपन हुआ था, इधर पे कहीं पे ओपन हुआ था और इसने एक हाई स्विंग बनाया था कुछ बैंक निफ्टी की तरह ही इसने, और डब्लू पैटर्न बनाते हुए ऊपर की तरफ इस लेवल पे इसने प्राइस एक्शन फॉर्म किया था। जिस लेवल पे ओपन हुआ था इस लेवल को इसने ब्रेक नहीं किया था और ऊपर की तरफ ओवरऑल अप ट्रेंड में ट्रेड करता रहा और इसने लगभग लास्ट में 200 पॉइंट ऊपर की तरफ क्लोज़ किया है। तो हमारे लिए यह बहुत पॉजिटिव है ट्रेड करने के लिए। 21,460 के लेवल पे इसने क्लोज़ किया है। और अगर हम इसको लेवल को देखें, सपोर्ट लेवल को, तो हमारे लिए सपोर्ट लेवल है जो 21,400 के आसपास अगर कंटिन्यू वापस इसी लेवल के आसपास ओपन होता है और वापस इसी लेवल को हाई को ब्रेक करके ऊपर निकलता है तो हमें प्राइस एक्शन को फॉलो करते हुए ट्रेड करना है। और जो हमें टारगेट देखने को मिल सकता है अब वो 21,600 के आसपास तक इसमें टारगेट देखने को मिल सकता है। और अगर नीचे की तरफ निकलता है तो हमारे लिए नीचे की तरफ यह इंपॉर्टेंट सपोर्ट है, 21,200 का लेवल बहुत इंपॉर्टेंट सपोर्ट है। अगर इसी स्विंग को ब्रेक करके नीचे निकलता है तो हमें एक नीचे की तरफ अपॉर्चुनिटी देखने को मिल सकती है निफ्टी फिफ्टी में। तो प्राइस एक्शन को फॉलो करते हुए आप ट्रेड कर सकते हैं बैंक निफ्टी को और निफ्टी फिफ्टी को। तो कुछ इस प्रकार से आप दोनों को ट्रेड कर सकते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।